डियर स्टूडेंट्स, आज हम बस्टेड और Woolen स्प्रिंग का थर्ड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। ए, हमने सेकंड पार्ट में रोविंग फ्रेम स्टार्ट कर दिया था। रोविंग फ्रेम का रिमेनिंग पार्ट आज हम कंप्लीट करेंगे और हम इस टॉपिक को भी आज क्लोज अप करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। हमारा बेसिकली ये वर्क कैसे करता है रोविंग फ्रेम, उसका सबसे पहले हम मटेरियल पासेस को पढ़ लेते हैं। स्लाइवर हमारा या तो टॉप से होके जाएगा या हमारा कैन से पास हो जाने के बाद फिर हमारा जाएगा बैक, बैक गाइड रेल्स में से, गाइड रेल से निकलने के बाद जाएगा अपना drafting three by three apron drafting system में जाएगा, जिसमें हमें स्लाइवर को रोविंग की फाइननेस के हिसाब से ड्राफ्ट दिया जाएगा, जितनी हमें रिक्वायर्ड रोविंग की फाइननेस चाहिए। रोविंग की फाइननेस डिसाइड होगी फाइनली हमें जो रिंग फ्रेम पे हमें जो काउंट चाहिए उस हिसाब से हमारी रोविंग की फाइननेस डिसाइड होगी। उसी हिसाब से हमारा फिर रोविंग को हमें स्लाइवर से रोविंग बनाने के लिए ड्राफ्ट दिया जाएगा। ठीक है, फिर आफ्टर ड्राफ्टिंग के बाद मटेरियल जाएगा, मटेरियल में ट्विस्ट पड़ेगा, ट्विस्ट के बाद फिर सीधा वोवन में बाइंड हो जाएगा। और हमें ऑप्टिमम ट्विस्ट देना पड़ता है रोविंग में, क्यों? क्योंकि हमारा फाइनली जो ट्विस्ट है ये हमारा रिंग फ्रेम पे हमारा ब्रेक होता है। तो क्योंकि हमें रिंग फ्रेम पे ब्रेक क्यों करना पड़ता है? क्योंकि हमें आगे ड्राफ्ट देना है। विदाउट ट्विस्ट ब्रेकेज के हम आगे रिंग फ्रेम में रोविंग को ड्राफ्ट नहीं दे पाएंगे, तो हमें ऑप्टिमम ट्विस्ट लेवल रखना पड़ता है रोविंग में। ठीक है ना। अब हमारे स्टॉप मोशंस कौन-कौन से यूज हो रहे हैं रोविंग फ्रेम में। पहला स्टॉप मोशन है स्लाइवर स्टॉप मोशन, अगर हमारा कहीं पे भी स्लाइवर में ब्रेकेज है तो मशीन रुक जाएगी। दूसरा है लेंथ कंप्लीशन स्टॉप मोशन, अगर हमारा फाइनली डॉफ कंप्लीट हो गया तो हमारी मशीन रुक जाएगी। तीसरा है स्टॉप ड्यू टू लैपिंग, अगर हमारे रोलर में कहीं पे भी लैपिंग होती है तो हमारी मशीन रुक जाएगी। चौथा है अगर कहीं पे भी हमारी रोविंग में ब्रेकेज आता है तो हमारी मशीन रुक जाएगी। हमारे अब तक हमने रोविंग तक हमने मटेरियल बनाया तो हमें क्या-क्या क्वालिटी चेक रखने हैं, हम उस पे आते हैं। क्या-क्या क्वालिटी चेक हैं, हमें जो आर एच रखनी है, जो टॉप में आर एच होगी वो 80% हमें रखनी है, और जो ड्राफ्ट हमें रखना है गिल बॉक्स में वो 6.5 से 7.8 के बीच में होना चाहिए। और अब हम चलते हैं वूस्टर पे। हमने क्या किया था, हमने सेकंड गिल बॉक्स से सेकंड पासेज में हमने ऑटो लेवलर लगाया था, हमने डिस्कस भी किया था क्यों लगाया था, ठीक है। और थर्ड पासेज क्या करता है, जो सेकंड पासेज का मटेरियल है उसे यूनिफॉर्मिटी देता है।
तो हमारा इम्पोर्टेंट क्या हो जाता है, हमारा सेकेंड पाथ में जो यूनिफॉर्मिटी आई और थर्ड पासेज में और इवननेस आई, उन दोनों का ऊस्टर चेक करना। हम दोनों का ऊस्टर ज़रूर चेक करना चाहिए हमें। और अगर इसमें कहीं पे भी एबनॉर्मलिटी मिलती है तो हमें भी, हमें ऑटो लेवलर में करेक्टिव एक्शन लेना है। हमें फ़र्स्ट पासेज में गिल बॉक्स से फ़र्स्ट पासेज में एंटी स्टेटिक ऑयल लगाना है ताकि हमारी आगे लैपिंग ना हो, ये भी हमारा क्वालिटी चेक है। हमें मीजरिंग रोलर का डायमीटर जो ऑटो लेवलर में लेना है वो बारह एम एम का मीजरिंग रोलर लेना है। ऑटो लेवलर की जो पोजीशन है वो मटेरियल के हिसाब से चेंज नहीं होनी चाहिए, एक मटेरियल में फिक्स होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ऑटो लेवलर उस हिसाब से काम करेगा, परफेक्टली काम करने के लिए हमें फिक्स करनी चाहिए पोजीशन। रोविंग में जहाँ पे भी स्टोर कर रहे हैं हम वहाँ पे भी आर एच का परसेंटेज एट्टी परसेंट होना चाहिए ताकि आगे हमारी प्रोसेस में कोई इशू ना आए। अब हमारे जो सेम टाइप का मटेरियल है उसके लिए सेम स्पिन प्लान होना चाहिए ताकि हमारी मशीन में बार बार चेंजेस ना आए। इससे हमारी मशीन की इफ़िशियंसी भी इम्प्रूव होगी, बेटर प्रोडक्टिविटी आएगी। हमें क्या करना चाहिए, गिल बॉक्स में जो रोलर लगा रहे हैं, जो भी हम रोलर लगा रहे हैं वो सेम मेक के होने चाहिए, सेम मैन्युफैक्चरर के होने चाहिए, अदरवाइज फॉल्ट जनरेशन के चांसेस गिल बॉक्स में ज़्यादा है। तो बेटर है कि हम आर्म स्ट्रॉन्ग एक ही मेक के रोलर यूज़ करें। और अब हम, अब हमारी जो worsted spinning है वो हमारी बहुत ज़्यादा लैपिंग प्रोन है, इसलिए रोलर में नेवीटोल की कोटिंग करना नीडफुल है। तो नेवीटोल की कोटिंग से क्या रहता है, रोलर लैपिंग अवॉइड हो जाती है। अब हम चलते हैं रिंग फ्रेम पे। रिंग फ्रेम का हमारा पर्पज़ क्या है, हमारा जो भी यार्न हम बनाना है हमें वो उसको फाइननेस देना एज पर काउंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और जो बेसिक फंक्शन है रिंग फ्रेम में, जो बेसिक चीज़ काम क्या करती है रिंग फ्रेम, पहले ड्राफ्टिंग देगी, फिर ट्विस्टिंग देगी, फिर वाइंडिंग देगी। ये similar to the cotton spinning ही है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। worsted spinning की जो रिंग फ्रेम है वो सेम कॉटन स्पिनिंग की रिंग फ्रेम जैसी ही है। कुछ पार्ट में थोड़ा सा चेंज है, जैसे स्पेसर में चेंज है, टैबलर में चेंज है, रिंग में चेंज है, हो सकता है थोड़ा सा स्पिंडल में भी चेंज हो, ठीक है। तो बेसिकली सिस्टम वही है कॉटन स्पिनिंग जैसा ही, स्लाइट मॉडिफिकेशन है। जिनसर जो well known ring frame manufacturer है वो स्पेसिफिकली worsted spinning के लिए मशीनरी डिजाइन करता है और well known supplier for the worsted spinning के लिए है। अब अब हम चलते हैं मटेरियल का पाथ की ओर। मटेरियल का पाथ जो कॉटन स्पिनिंग का पाथ है वही मटेरियल का पाथ इसमें worsted spinning में भी है। क्या पाथ है, सबसे पहले जो रोविंग है, रोविंग पीछे से फीड होगी, वो गाइड रोलर से पास हो जाने के बाद ड्राफ्टिंग सिस्टम में जाएगी, थ्री बाई थ्री के ड्राफ्टिंग सिस्टम में जाएगी, जो भी, जो कि हमारा अपफ्रंट ड्राफ्टिंग सिस्टम है। और फिर फ्रंट रोलर से पास ऑन हो जाने के बाद लैपेट गाइड में जाएगी, लैपेट गाइड से पास हो जाने के बाद फिर ट्रैवलर में, ट्रैवलर के बाद फिर सीधा बोबिन में बाइंड हो जाएगी। तो इस हिसाब से हमारा जो हमारा मटेरियल पासेज है वो similar to the ring frame of cotton है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। अब हम चलते हैं रिंग फ्रेम के ऊपर। अगर हमारी ओल्ड टाइप की रिंग फ्रेम है तो हमें गियर चेंजिंग करनी पड़ेगी, स्पीड चेंज के लिए भी मोटर पुली चेंज होगी और अपना ट्विस्ट के लिए गियर चेंज होंगे, ड्राफ्टिंग सिस्टम के लिए गियर चेंज होंगे। लेकिन जो जिनसर करंट में मशीनरी सप्लाई कर रहा है, जैसे Z R four five one है और आर एम फोर फिफ्टी है, ये सारी कंप्यूटर कंट्रोल मशीनरीज हैं। इसमें हमें कहीं पे भी गियर चेंज की ज़रूरत नहीं है। इसमें कंप्यूटर में हम डिफरेंट काइट डिफरेंट काउंट के हिसाब से हम प्रोग्राम भी सेव कर सकते हैं और एक प्रोग्राम, एक मशीन में एक प्रोग्राम सेव हो जाने के बाद हम उस प्रोग्राम को सेव करके दूसरी मशीन में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं थ्रू पेन ड्राइव के माध्यम से। हाँ, तो क्या क्या कर सकते हैं हम इसमें, क्या क्या चीज़ें सेट हो सकती हैं। मशीन की स्पीड सेट हो सकती है, ब्लेंड रेशियो सेट हो सकता है, कलर सेट हो सकता है और ट्विस्ट कितना देना है वो सेट हो सकता है, इसमें ड्राफ्ट कितना देना है वो सेट हो सकता है। हमें कहीं पे भी गियर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली मशीन ऑटोमेटिकली मशीन इसको ले लेती है, ठीक है। और स्पीड को भी हम उसमें चेंज कर सकते हैं। अब जो ये मशीन है जो सप्लाई कर रहा है जिनसर, जिनसर ने इसमें कुछ एक्स्ट्रा असेंबलीज भी दे रखी हैं, जैसे कॉम्पैक्ट स्पन की असेंबली दे रखी है, वो ऑप्शनल है, लेना है तो ले सकता है सप्लायर ख़रीदने वाला, तो नहीं लेना है तो फिर अवॉइड भी कर सकता है। तो वो इम्पैक्ट, इम्पैक्ट एफएक्स के नाम से कॉम्पैक्ट स्पिनिंग की असेंबली भी देते हैं। और उसी में उन्होंने सायरो स्पन यार्न की भी असेंबली दे रखी है। सायरो में क्या होता है, सायरो में दो रोविंग एक साथ फीड की जाती हैं। ड्राफ्टिंग सिस्टम से जब दो रोविंग निकलने के बाद एक ही लैपेट गाइड में फीड हो जाती हैं। सिंगल लैपेट गाइड में फीड हो जाने के बाद एक ट्रैवलर में जाती हैं, एक ट्रैवलर में जाने के बाद सीधे बोबिन में बाइंड हो जाती हैं। इसका मतलब क्या है, जो दो रोविंग हैं वो लैपेट गाइड में जब ट्रैवलर में एक ही में जाएंगी तो दो एक साथ जो यार्न बनेगा वो दो यार्न एक साथ ट्विस्ट हो जाएंगे, और जो सिंगल यार्न में ट्विस्ट होगा वो फाइनली फोल्डेड यार्न में भी ट्विस्ट होगा। तो ये रिंग फ्रेम का भी काम करता है, रिंग डबलर का भी काम करता है एक साथ कंबाइंडली। तो हमारा सायरो यार्न एक साथ फोल्डेड यार्न बन जाता है अपना। तो इसमें क्या प्राइमरी ट्विस्ट भी उसी डायरेक्शन में रहेगा, जैसे डेड डायरेक्शन में अगर प्राइमरी ट्विस्ट है तो अपना फाइनली फोल्डेड यार्न का भी ट्विस्ट हमारा जेड डायरेक्शन में रहेगा, सेम डायरेक्शन का ट्विस्ट होता है। इस यार्न स्लाइटली हाल्स होता है, लेकिन इसका एडवांटेज क्या है कि हमें कहीं पे भी पैरेलल बाइंडिंग और टीएफओ की नीड नहीं है। तो दो, दो हमारे पाथ रुक गए, हमारी कॉस्ट सेविंग है और हमारा डायरेक्टली फोल्डेड यार्न हमारा बन गया। इस यार्न को काफ़ी डिमांड है worsted spinning में और यूज भी किया जा रहा है।
नॉर्मल फैंसी यार्न, इस हम फैंसी यार्न भी बना सकते हैं। जिनसर जो सप्लाई करता है मशीनरीज, वो फैंसी यार्न मशीनरीज भी सप्लाई करता है। फैंसी यार्न मशीनरीज में क्या है, जो अपना फ्रंट रोलर है, फ्रंट रोलर की स्पीड को सर्वो मोटर ड्राइव बार बार चेंज करती है, कम या ज़्यादा करती है एज पर रिक्वायरमेंट। जैसे हमें थिक और थिन प्लेसेस चाहिए जिन्हें हम स्लब कहते हैं। जो स्लब अगर हमें थिक और थिन प्लेसेस जो हमें स्लब चाहिए है उसकी लंबाई हमें फिक्स है, तो वो क्या करता है, स्पीड को वो टाइम के हिसाब से कम ज़्यादा। फॉर एग्जांपल एक सेकंड के लिए उसने स्पीड कम की, माना कि स्पीड एक सेकंड के लिए कम की और मशीन की स्पीड मान ली हमने साठ मीटर पर मिनट है मान ली, तो एक सेकंड में हमने और स्पीड डाउन कर दी तो एक मीटर की जो एक मीटर जो लंबाई होगी वो उसमें वो उसकी स्पीड के हिसाब से चेंज आ जाएगा। जैसे स्पीड कम होगी तो ड्राफ्ट हमारा चेंज हो जाएगा, ड्राफ्ट चेंज हो जाएगा तो या तो हमारा थिक प्लेस बनेगा या हमारा थिन प्लेस बनेगा। तो एक मीटर लंबाई का हमारा या तो थिक प्लेस होगा या हमारा थिन प्लेस होगा। तो इस हिसाब से फैंसी सिस्टम क्या करता है, वो हमारा स्लब टाइप ऑफ स्ट्रक्चर देता है। ये हमारी रिंग फ्रेम है, कॉटन रिंग फ्रेम की तरह है। यहाँ हमने रोविंग बोबिन हैंग की है, रोविंग बोबिन पीछे से बैक साइड से फीडिंग होती है गाइड रोलर से, फिर ड्राफ्टिंग अपने ड्राफ्टिंग सिस्टम से पास ऑन होने के बाद लैपिड गाइड से, लैपिड गाइड से फिर ट्रैवलर से, ट्रैवलर से के बाद बोबिन में बाइंड हो जाती है। तो ये हमारी नॉर्मल रिंग फ्रेम है लाइक कॉटन स्पिनिंग के। अब हमारी जो रिंग फ्रेम है दो टाइप की हो सकती है, या तो मैनुअल डॉफिंग या auto doffing. Generally machine manufacturer जो हैं वो अगर मॉडर्न मशीनरीज हैं तो वो ऑटो डॉफिंग वाली मशीनरीज ही मशीन जो परचेजर हैं वो ख़रीद रहे हैं। ऑटो डॉफिंग में क्या रहता है, ए, है इसमें बोबिन को ऑटोमेटिकली डॉफ आ जाने के बाद ये ऑटोमेटिकली बोबिन को डॉफ करती हैं और नई बोबिन को ऊपर लगा देती है। तो डॉफिंग और फिर जो जो कंप्लीट डॉफ मटेरियल है या तो वो लिंक कॉर्नर पे चला जाता है या एक ऐसी यूनिट में चला जाता है जहाँ पे बोबिन टम्बलर वाइंडिंग टम्बलर में जाके गिर जाते हैं और कलेक्ट हो जाते हैं। तो कोई भी सिस्टम यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमें Z R Z R one four four five one system को अगर हमें देखना है तो हम इस लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं। ये मशीनरी मोस्ट एडवांस मशीनरीज हैं जो सौरर या जिंसर दे रहा है। ये अपनी रिंग फ्रेम है, इन्होंने specifically designed for the worsted spinning है ये जो मशीनरीज हैं। इन्होंने लिखा है Saurer set unsurpassed standard worsted yarn industry के लिए है। ये यूनिक ड्राइव कंसेप्ट है, ड्राफ्टिंग सिस्टम है, optimal spinning geometry ensure the absolute precision and consistently reproducible yarn quality. मतलब यार्न क्वालिटी बार बार हम रिप्रोड्यूस कर सकते हैं।
इसमें एडिशनल ऑप्शन दिए हैं फैंसी ड्राफ्ट का जो हमने अभी डिस्कस किया है, फैंसी डिजाइनर का वो भी हमने डिस्कस किया। कोर स्पन यान भी बना सकते हैं। कोर स्पन यान क्या होता है, इसमें हम फ्रंट रोलर में हम कंटिन्यूस फिलामेंट फीड कर देते हैं। Continuous filament high tenacity filament होता है और उसके कवरिंग में क्या रहता है, जो रोबिंग जो हम पीछे से पास ऑन कर रहे हैं, रोबिंग का कवर हो जाएगा, मतलब जो भी हमारा worsted यान का हमारा कवर रहेगा, कोर कोर में हमारा फिलामेंट रहेगा। तो ये हाई टेनेसिटी फिलामेंट रहता है, इसे हम कोर स्पन यान कहते हैं, ठीक है। और फिर ये ए, जो कन्वेंशनल यान के मुकाबले ये बेटर यान क्वालिटी देता है। अब इसमें क्या क्या है, इन्होंने एडवांटेज दिए हुए हैं, इन्होंने एडवांटेज दिए हुए हैं maximum quality through the synchro drive, synchro draft और सर्वो ड्राफ्ट। सिंक्रो ड्राइव क्या करता है, इन्होंने दो ड्राइव दे रखी हैं, एक बैक ड्राइव है, एक अपनी फ्रंट ड्राइव है। दोनों ड्राइव एक साथ कंबाइंड होकर सिंक्रोनाइज हो जाते हैं, जिससे क्या रहता है, मशीन में जो ड्राफ्ट दे रहे हैं और जो हम मशीन में ट्विस्ट इम्पार्ट कर रहे हैं, स्पीड यूनिफॉर्म होने के कारण ड्राफ्ट में कहीं पे भी वेरिएशन नहीं आता है और कहीं पे भी मशीन की के ट्विस्ट में वेरिएशन आता है। और ये इंटेलिजेंट जो सर्वो ड्राफ्ट है, ये इंटेलिजेंट ड्राफ्ट है। इसमें क्या है, जो हमने ड्राफ्ट अप्लाई किया है इसने मशीन ने एडजस्ट तो कर लिया, फिर इसके बाद ये मशीन मॉनिटर भी करती है कि हमारा ड्राफ्ट वही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये सर्वो ड्राइव ड्राफ्ट है, ठीक है। तो ये इस तरीके से मशीन ऑप्टिमम करती है। मशीन प्रोडक्टिविटी को भी मैक्सिमाइज करती है opti step, opti start, opti speed से। ऑप्टी स्टार्ट क्या है, अब अपना जो ट्रैवलर है, ट्रैवलर में बियर और टीयर बहुत हाई रहता है। जब मशीन स्टार्ट करते हैं तो ट्रैवलर फ्राइंग के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं या traveller breakage due to over heating के कारण। तो मशीन क्या कहती है, ऑटोमेटिकली इस हिसाब से स्टार्ट होती है कि ट्रैवलर पे बियर और टीयर मिनिमम हो, तो ट्रैवलर फ्लाइंग के चांसेस और ट्रैवलर हीटअप होने के कारण बर्नआउट के चांसेस बहुत कम रहते हैं। तो ऑप्टिमम लाइफ रहती है ट्रैवलर की और मशीन की प्रोडक्टिविटी इफिशियंसी बहुत हाई रहती है। ऑप्टी स्पीड में क्या रहेगा, ऑप्टी स्पीड में क्या है, ये मशीन में यार्न ब्रेकेज मॉनिटरिंग डाटा है, यार्न और रोबिंग ब्रेकेज दोनों का मॉनिटरिंग डाटा है, दोनों चीज़ें मॉनिटर कर रही है मशीन। अब मशीन की स्पीड उस हिसाब से चेंज होती है कि ब्रेकेजेस मिनिमम हो। अगर ब्रेकेजेस हमारे एक लिमिट से कम है और हमारी लिमिट हाइयर है तो मशीन की स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, और अगर हमारे ब्रेकेजेस हाई हो रहे हैं तो मशीन की स्पीड थोड़ी सी रिड्यूस हो जाएगी। इससे क्या रहेगा, मशीन की इफिशियंसी इम्प्रूव होगी, तो मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी आएगी। तो ये opti speed, opti speed step और ऑप्टी स्टार्ट का यूज करके मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी देती है।
अब जो इफ़िशियंसी है को डब्ल्यू मैट जो अपना डॉफिंग सिस्टम है, ऑटोमेटिक डॉफिंग सिस्टम, इसकी इफ़िशियंसी बहुत हाई है। मतलब कहीं पे भी ऐसा नहीं होगा कि जब डॉफिंग हुई तो यार्न मिस हो गया ड्यूरिंग स्टार्टिंग में। तो जैसे ही मशीन स्टार्ट होती है मोस्ट ऑफ the yarn सारे बाइंडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो डॉफर की इफ़िशियंसी बहुत हाई है, जिससे मशीन की प्रोडक्टिविटी बहुत इम्प्रूव होती है। और लेबर ओरिएंटेशन कम है, क्योंकि लेबर ओरिएंटेशन किस हिसाब से कम है, क्योंकि लिंक कॉर्नर में डायरेक्टली अटैच है, तो हमें कहीं पे भी लेबर की उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इसे हम देख सकते हैं। और अगर हम इसका मैनुअल भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो इन्होंने डाउनलोड में से इंग्लिश मैनुअल हम इस लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने प्रेजेंटेशन पे। रिंग स्पिनिंग हमारा आगे चलते हैं। स्पेसर कौन से यूज हो रहे हैं, काउंट कलर्स और स्पेसर डिफरेंट टाइप के कलर, ये जो कलर स्पेसर काउंट के हिसाब से डिपेंड करेंगे और डिफरेंट काउंट के जो स्पेसर्स होंगे डिफरेंट होंगे। इन्होंने डिफरेंट स्पेसर्स दिए गए हैं। ड्राफ्ट हमें किस हिसाब से यूज करना है एज पर रिक्वायरमेंट के हिसाब से, और ट्विस्ट सेटिंग के हिसाब से उसमें हमें सेट करनी जितने जितना हमें ट्विस्ट देना है, ऑप्टिमम ट्विस्ट होना चाहिए, ना तो ओवर ट्विस्ट होना चाहिए ना अंडर ट्विस्ट होना चाहिए। और डिलीवरी काउंट कितना चाहिए कि वो सारी चीज़ें डिसाइड होंगी। ट्रैवलर की फ्रिक्वेंसी कितने दिन में हमें चेंज करना है, पाँच दिन में चेंज करना है। अगर हमारा चौबीस घंटे रिंग फ्रेम चलती है, हमें प्रिकॉशंस क्या क्या रखने हैं रिंग फ्रेम सेक्शन में, इन्होंने बताया गया है कि जितने प्रिकॉशंस क्या करें। Creel rod in spinning frame collect the fibre rubbing of roving. Creel rod को हमें साफ़ करना है, जो हमारे बैक में क्रील रॉड हैं, ठीक है ना, उन्हें हमें साफ़ करना है। टू रिंग फ्रेम, उन्होंने कहा कि रिंग फ्रेम सेक्शन में नेट कर्टेल यूज करने हैं। Cloth at suction box, suction box में हमें क्लॉथ का यूज करना है और उसे प्रॉपरली हमें धोना चाहिए एक टाइम इंटरवल के बाद। न्यूमाफिल ट्यूब को भी हमें एक टाइम इंटरवल के बाद हमें साफ़ करना है और इसे सोप वाटर से साफ़ करना है। रिंग फ्रेम इन्वर्टर ड्राइव को हमें और इन सारी चीज़ों को हमें स्पेशली इन ड्राइव को हमें साफ़ करना है, है और टॉप और बॉटम अप्रन ड्राफ्टिंग सिस्टम को को भी हमें साफ़ करके रखना है। और जो टॉप और बॉटम एक दूसरे के ऊपर होने चाहिए aprons. Travels of the roving guide should not be stopped for the fine counts. जो रोविंग गाइड का ट्रेवल्स है फाइन काउंट के लिए नहीं रुकना चाहिए, अदरवाइज अदरवाइज क्या होगा, हमारी अप्रन सिस्टम हमारा या रोलर हमारे कटने के चांसेस रहेंगे। Ring frame should be installed for the Travelling over the heads blower all the machine all ring frame के ऊपर ब्लोअर मशीन होनी चाहिए। Tube light should be parallel to the ring frame tube light जो लगी हुई है, जो रोशनी का अरेंजमेंट है, वो, वो रिंग फ्रेम के पैरेलल होनी चाहिए, जिससे बेटर इल्यूमिनेशन रहता है रिंग फ्रेम एरिया में। टेम्परेचर डिपार्टमेंट के अंदर टेम्परेचर ना तो ज़्यादा हाई होना चाहिए ना कम होना चाहिए। एसी एट्टी परसेंट ह्यूमिडिटी होनी चाहिए ताकि प्रॉपर वर्किंग हो। यार्न ब्रेकेज को की स्टडी होनी चाहिए ताकि हमारा मशीन की इफ़िशियंसी को ऑप्टिमाइज़ कर सकें। हमारा रिंग यार्न आफ्टर स्पिनिंग के बाद स्टीमिंग प्रोसेस में जाता है। स्टीमिंग प्रोसेस में क्या क्या पैरामीटर लेते हैं हम? स्टीमिंग प्रोसेस का ऑब्जेक्टिव क्या है? हमें ट्विस्ट को सेट करना बेसिकली और श्रिंकेजेस को कंट्रोल करना। श्रिंकेज को कंट्रोल करना और ट्विस्ट को सेट करना जिससे स्नार्लिंग ना हो। तो हमारे vacuum 85 percent temperature 84 degree time 20 minute vacuum 75 percent के बाद फिर हम वैक्यूम रिलीज़ कर देंगे। और फिर इसके बाद आफ्टर आफ्टर स्टीमिंग के बाद आठ घंटे हमें कूल प्लेस में रखना है। फिर इसके बाद हमें वाइंडिंग स्टार्ट करनी है। वाइंडिंग में क्या है, ऑटो कोनर में जाएगा, वाइंडिंग सेक्शन में ऑटो कोनर में जाएगा। लिंक कोनर जहाँ पे भी लगे हुए हैं वहाँ स्टीमिंग अवॉइड की जाती है, वहाँ डायरेक्टली वाइंडिंग सेक्शन में चला जाता है और फिर कोन बनने के बाद हमारी स्टीमिंग प्रोसेस होती है। ध्यान देना है, अगर हमारा लिंक कोनर सेक्शन है तो हमारे बोबिन डायरेक्टली लिंक कोनर पे चले जाएंगे। फिर इसके बाद वाइंडिंग हो जाने के बाद जो कोन है वो हमारे स्टीमिंग सेक्शन में जाएंगे। अब हमारा जो ऑटो कोनर है, ऑटो कोनर क्या है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट को रिमूव करना। ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट को रिमूव करना और कंटिन्यूस यार्न की लेंथ को एक पैकेज में बाइंड करना, ठीक है ना। तो इसमें ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट कैसे रिमूव होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉनिक यार्न क्लियरर लगे हुए हैं और साथ में स्प्लाइसर्स लगे हुए हैं, जो क्या करते हैं, स्प्लाइसर्स क्या करते हैं, हैं जब हम, जब भी हमारा एक बोबिन ख़त्म हो जाने के बाद दूसरा बोबिन अटैच होता है तो बॉटम, बॉटम सक्शन यूनिट और टॉप सक्शन यूनिट ले जाके दोनों एक टॉप यार्न को लेती है जो बोबिन का यार्न है, बॉटम बोबिन का यार्न है, और दूसरा कोन का यार्न जो फाइनल डिलीवरी जो अपना डिलीवरी पैकेज है उसका यार्न है, दोनों को एक साथ स्प्लाइसिंग यूनिट में स्प्लाइस कर देती है, ठीक है ना। और इस जो स्प्लाइसिंग के बाद जो स्प्लाइसिंग की स्ट्रेंथ होती है ओरिजिनल यार्न की स्ट्रेंथ की अप्रॉक्सीमेटली 80% होती है, मतलब सफिशिएंट स्ट्रेंथ रहती है।
और जहाँ कहीं भी फॉल्ट या थिक या थिन प्लेसेस आता है, जो भी ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट आता है, तो वहाँ पे यार्न क्लियर यूनिट क्या करती है, उस यार्न को कट कर देती है। यार्न कट करने के बाद वो फॉल्ट रिमूव किया जाता है ये सक्शन यूनिट के द्वारा। फॉल्ट रिमूव हो जाने के बाद फिर से स्प्लाइसिंग यूनिट इसे स्प्लाइस करके फिर फाइनली डिलीवरी रोलर को दे देती है। तो इस हिसाब से हमारा वोवन बाइंड होता है। और जो हमारा एयर प्रेशर है, एयर प्रेशर है वो 6.5 से 7 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर इसमें होना चाहिए। और जो स्प्लाइसर की एफिशिएंसी है वो 30 स्प्लाइस पर मिनट लगा सकता है अपना, ठीक है। अब मशीन इन्होंने स्टाल फोर्स का ऑटो कोनर यूज़ किया है, मॉडल नंबर है 338 है, स्पिंडल पर मशीन है 60, स्पिंडल पर सेक्शन 12 है, इंडिविजुअल स्प्लाइस हेड है, डॉफिंग मैनुअली है, क्रील कैपेसिटी 6 की है, मतलब 6 इसमें क्रील में 6 बोबिन लगाए जा सकते हैं एम्प्टी, ठीक है। और इसकी स्पीड अराउंड 1200 तक जा सकती है, 1200 मीटर पर मिनट तक। अब हम चलते हैं पासेज ऑफ मटेरियल। इसमें क्या रहता है, बोबिन एक एक करके बाइंडिंग मैगजीन क्रील में गिरता जाता है, ठीक है ना। फिर इसके बाद गाइड, गाइड से पास होता है, गाइड से पास हो जाने के बाद ये, ये इलेक्ट्रॉनिक यार्न क्लियर यूनिट में, में पास, सॉरी, ये पहले एक कटर यूनिट में पास होता है, कटर यूनिट से इलेक्ट्रॉनिक यार्न क्लियर यूनिट में पास होता है। अब जो यार्न क्लियरर यूनिट के पैरामीटर हम पीएलसी में सेट कर सकते हैं कि हमें कौन-कौन से यार्न काटने हैं। अब हमने, हमने टेक्सटाइल टेस्टिंग में हमने क्लासीमेट फॉल्ट्स पढ़े हुए थे। क्लासीमेट फॉल्ट का क्लासिफिकेशन हमने किया था, कौन-कौन से ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट्स हैं, कौन-कौन से फॉल्ट्स को हम जाने दे सकते हैं। हम जितनी ज़्यादा, जितनी ज़्यादा हमें क्वालिटी चाहिए होगी उतने ज़्यादा हम, हैं, उतना ही ज़्यादा फॉल्ट को हमें रिमूव करना पड़ेगा, उतनी ही ज़्यादा हमें स्पिनिंग की इफ़िशियंसी को इम्प्रूव करना पड़ेगा, स्पिनिंग की क्वालिटी को भी इम्प्रूव करना पड़ेगा। अब हमने एक ये क्लासीमेट डायग्राम दिया गया है, इसमें, इसमें क्या है, हमें जो नेप्स है वो रेड मार्क के ऊपर है, ये नेप्स वाला एरिया है, मतलब ए फोर के ऊपर का एरिया नेप्स कैटेगरी का है। जो स्लब्स है ये मोटे फॉल्ट्स हैं। स्लब्स कैटेगरी कौन से हैं, B four, B three, C two, C three, C four, D four, D three, ये सारे स्लब्स की कैटेगरी के फॉल्ट्स हैं, ये स्लब्स में जाएंगे। एल लॉन्ग थिक प्लेस है जो D two D one category के हैं, एफ वन और जी कैटेगरी के जो फॉल्ट हैं वो लॉन्ग फॉल्ट में लॉन्ग थिक प्लेस में आएंगे। और और अगर हम सीपी की बात करें, काउंट प्लस की बात करें, तो ये अपर डायरेक्शन के काउंट प्लस की ये है, कंटिन्यूस काउंट प्लस ये वाली है, जी के बाद के फॉल्ट हैं वो कंटिन्यूस काउंट प्लस में आएंगे। और अगर हम बात करते हैं थिन प्लेसेस की बात करें तो जो हमारे एच टू और एच वन कैटेगरी के फॉल्ट हैं, ये इस लाइन के बिलो के जितने भी फॉल्ट्स हैं इस लाइन से बिलो के, तो वो सारे ये जो टी में जाएंगे। और जो हमारे सी सी एम फॉल्ट है कंटिन्यूस काउंट माइनस, मतलब ये हमेशा काउंट ऐसा है जो काउंट माइनस में जा रहा है, मतलब काउंट माइनस में है तो सी सी एम कहलाएगा। तो ये इस लाइन के बिलो के जितने भी फॉल्ट्स हैं और आगे के फॉल्ट्स हैं वो सी सी एम में आएंगे। तो ये जितने भी हमने लिखे हैं N S L C C P C C M और सी पी और टी, ये सारे ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट्स हैं, इन्हें हमें रिमूव करना ही करना है। तो हमारे, हमारी यही ये सेटिंग हम दे देते हैं उसमें, ए, अपने ऑटो कोनर में, ऑटो कोनर की पी एल सीज में, P L C computer control yarn clear unit है वो। जब हमने ये सारी सेटिंग दे दी कि हमें B four, C three, C four, D four, D three, D two, इन सारी कैटेगरी के फॉल्ट को हमें रिमूव करना है, तो वो ऑटोमेटिक यार्न क्लियरर यूनिट इन फॉल्ट को कट करती है। स्प्लाइसर यूनिट जब फॉल्ट कट हो जाता है तो उन्हें जोड़ती है, फिर आगे बाइंडिंग होती है। तो इस हिसाब से ऑब्जेक्शनेबल फॉल्ट भी ऑटोमेटिकली रिमूव किए जाते हैं और कंटिन्यूस बाउंड पैकेज हमें मिलता है। ये स्लाल पोस्ट की हमने बात की। सिमिलर में, में जो जेंसर का आ, हम मशीन डिस्कस कर रहे थे Z R four five one, इससे कनेक्टेड उन्होंने लिंक कोनर भी जिंसर ने बनाए हुए हैं, जिसे हम प्रिसीजन ऑटो कोनर्स कहते हैं, हैं वो, वो भी कैटेगरीज हैं, वो भी इन्होंने दी हुई हैं। इस हम इस लिंक को क्लिक करके हम ऑटो कोनर के बारे में डिटेल पता कर सकते हैं। सेम सिस्टम है, सेम चीज़ है जो स्लाल पोस्ट का है, वैसे ही इन्होंने जिंसर ने यूज किया हुआ है। थोड़ा सा इनके स्पेशल थोड़ी सी चेंजेज होंगे, वो आप लोग इसमें पढ़ सकते हैं। और इसका मैनुअल अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड में जाके इसका मैनुअल भी नीचे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे डाउनलोड्स में ऑटो कोनर का मैनुअल इंग्लिश में यहाँ डाउनलोड हो जाएगा। तो इस हिसाब से हम आगे बाइंडिंग पढ़ सकते हैं। अब आता है नेक्स्ट प्रोसेस है असेंबली बाइंडिंग। अगर हमें फोल्डेड यार्न बनाना है तो अगला प्रोसेस है बाइंडिंग के बाद असेंबली बाइंडिंग में ऑटो कोनर से पैकेज चले जाएंगे असेंबली बाइंडिंग। असेंबली बाइंडिंग का काम क्या है, जितने नंबर ऑफ प्लाई हमें फोल्डेड यार्न में चाहिए उनको हमें पैरेलली एक बोबिन पे बाइंड कर देना। तो ये क्या करता है, जैसे अगर हमें दो प्लाई चाहिए तो दो प्लाई इसमें चले जाएंगे, दो प्लाई चली जाएंगी, दो प्लाई कैसे जाएंगी, पहले गाइड से पास होंगी और गाइड से फिर स्टॉप मोशन में पास होंगी, स्टॉप मोशन से जाने के बाद टेंशनर में पास होंगी, टेंशनर से सीधे फिर ड्रम पे बोबिन पे बाइंड हो जाएँगी, ड्रम बाइंडर पे। तो जो, जो स्टॉप मोशन का काम क्या है, जैसे दो प्लाई हम पैरेलल बाइंड कर रहे हैं, अगर हमारी एक प्लाई ब्रेकेज होती है तो हमारा सिंगल नहीं जाता है। सिंगल का मतलब क्या है, एक प्लाई टूटने के बाद सिंगल यार्न हमारा बाइंड नहीं होगा। वो स्टॉप मोशन क्या करेगी, उस ड्रम को रोक देगी, ड्रम रोक देगी तो आगे बाइंडिंग रुक जाएगी और क्रैडल ऊपर उठ जाएगा। तो इस हिसाब से ये स्टॉप मोशंस लगे होते हैं। अब हमें नंबर उतनी, उतने हमें नंबर ऑफ फ्लाई को हमें पैरेलल बाइंड करना होता है जितने प्लाई का हमें फोल्डेड यार्न चाहिए। जैसे हमें दो प्लाई का चाहिए तो दो प्लाई बाइंड होंगी और पैकेज का वेट हम अराउंड वन से वन पॉइंट टू के जी रखते हैं ताकि हमारा टी एफ ओ के पॉट में आसानी से फिट हो जाए। ठीक है, इसकी स्पीड 500 मीटर पर मिनट है। मशीन का मेक है पी एस मेटलर, स्पिंडल पर मशीन है 120, दोनों साइड में 60-60 स्पिंडल हैं और आर पी एम छः सौ आर पी एम तक चल सकता है। अब टी एफ ओ क्या करता है, हमने टी एफ ओ पहले भी पढ़ा था। टी एफ ओ में क्या रहता है, ये अपने एक रिवॉल्यूशन में, अपने एक पॉट के एक रिवॉल्यूशन में दो ट्विस्ट देता है। जो हमारा पैरेलल बाउंड बोबिन है वो हमने इसके पॉट में डाल दिया, ये पॉट में डल गया। फिर हमने इसकी थ्रेडिंग टी एफ ओ के पॉट के थ्रू कर दी। तो इस तरीके से थ्रेडिंग की जाती है, जैसे हमने कॉटन में, में पिछले सेमेस्टर में हम लोग पढ़े भी हैं, और सिमिलर मेथड से इसमें, इसमें भी थ्रेडिंग की जाती है और एक रिवॉल्यूशन में दो ट्विस्ट पड़ जाते हैं। टी एफ ओ क्या करती है, इसमें टेंजेंशियल बेल्ट ड्राइव्स हैं और, और जो फ्लायर्स है वो पहले पॉट के अंदर से जाएगा, फिर फ्लायर के अंदर से पास होके दोबारा से ग्रूविंग होगी और सीधे फिर अपने पॉट के अंदर से पास होने के बाद सीधे बोबिन पर बाइंड हो जाएगा। इस प्रकार से दो ट्विस्ट पड़ते हैं एक राउंड में। अब जैसे म्यूराटा की अपनी टी एफ ओ इन्होंने यूज़ की है, मॉडल नंबर 363, स्पिंडल पर मशीन 120 है, ड्रम का डायमीटर 100 एम एम है, डिस्क डायमीटर 180 एम एम है, ट्रेबल सी 152 का है, मैक्सिमम पैकेज डायमीटर 160 एम एम का है, स्पिंडल डायमीटर है up to 1100, twist direction S या जेड है, स्पिंडल पिच 255 की है, टेंशनर कैप्सूल टाइप है। तो ये टी एफ ओ है। टी एफ ओ वही है जो हम पिछले सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं, इसमें कोई चेंज नहीं है, सिमिलर टी एफ ओ यूज की जाती हैं। अब हम चलते हैं डाइंग में। हमारी डाइंग कहाँ करते हैं, डाइंग बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे हमारी Woolen स्पिनिंग हो चाहे हमारी worsted स्पिनिंग हो, दोनों में ही डाइंग होती है। worsted स्पिनिंग में हमारी क्या होती है, टॉप डाइंग होती है, और अगर हमें Woolen स्पिनिंग करनी है तो हमारी स्लाइवर डाइंग या हमारी यार्न डाइंग होती है। ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि स्पेसिफिकली हम Woolen पे फिर से नहीं जाएंगे, क्योंकि प्रोसेस रूट सेम है है बस कुछ मशीनें उन्होंने एलिमिनेट कर दी हैं। अब डाइंग इसलिए डिफरेंट है क्योंकि जो अपना worsted spinning है उसमें टॉप डाइंग है, टॉप की डाइंग है और फाइनली हम चाहते हैं तो यार्न डाइंग भी कर सकते हैं। जो Woolen spinning में होती है या तो फाइबर डाइंग होगी या अपनी यार्न डाइंग होगी या पीस डाइंग भी हो सकती है, ठीक है। तो अब हम इन्होंने डिफरेंट सिस्टम लिए, dope dyeing, top dyeing, piece dyeing, yarn dyeing. Dope dyeing क्या होती है? जब भी हम, अगर हम कॉटन स्पिनिंग में क्या कर रहे हैं, सॉरी, अगर हम worsted spinning में पॉलिस्टर फिलामेंट यूज़ कर रहे हैं, वो भी कलर्ड हमें यूज़ करना है, तो इनहेरेंट कलर्ड फिलामेंट भी हम में मंगा सकते हैं जो डोप डाइंग मेथड से बनते हैं। मतलब ड्यूरिंग स्पिनिंग प्रोसेस इटसेल्फ इसकी डाई हो जाती है। जब हम फिलामेंट का एक्सट्रूजन करते हैं तभी डाइड फिलामेंट निकलता है, ठीक है। तो ये डोप डाइंग मैन्युफैक्चरिंग है। टॉप डाइंग क्या है? जो worsted spinning में हम डाइंग यूज करते हैं ये टॉप डाइंग मेथड है। इसमें क्या है, टॉप को वेसिल में डाला जाता है, high temperature high pressure vessel में टॉप जाते हैं और इनको डाई किया जाता है। तो worsted spinning में ये मोस्ट, ये फिनोमेना आफ्टर कॉम्बिंग के बाद मोस्ट वाइडली यूज की जाती है। यार्न डाइंग क्या है? अगर हमने ना तो फाइबर डाइंग की है ना हमने टॉप डाइंग की है, ए, है तो यार्न डाइंग मेथड से हम डाइंग प्रोसेस कर सकते हैं। तो ये क्या है, इसमें फाइनली जो अपना बोबिन बना ऑटो कोनर या, या ट्विस्टेड बोबिन या सिंगल यार्न को अगर हमें डाई करना है तो सिंगल बोबिन, अगर हमें फोल्डेड यार्न को अगर डाई करना है तो फोल्डेड वाला बोबिन हमें high temperature high pressure dyeing vessel में डाला जाएगा और वहाँ पे डाइंग होगी। तो ये अपनी यार्न डाइंग होती है। पीस डाइंग क्या होती है? आफ्टर फैब्रिक मैन्युफैक्चरिंग के बाद जो डाइंग प्रोसेस की जाती है। फॉर एग्जांपल अगर हमने ना तो ना तो हमने फाइबर डाइंग की, ना हमने टॉप डाइंग की, ना तो हमने यार्न डाइंग की, जब हमारा फैब्रिक बन गया, फैब्रिक के बाद जो हमारी डाइंग की जाती है वो हमारी पीस डाइंग है, ठीक है ना। तो पीस डाइंग में क्या है, एडवांटेज हैं, कुछ एडवांटेज होते हैं कि कोई भी कलर हम प्राप्त कर सकते हैं और डाई अपटेक है वो लुक वाइज बहुत अच्छा लगता है और साथ में फिनिश बहुत अच्छी आती है। तो पीस डाइंग लोग आप प्रेफर कर सकते हैं। अब हमारा difference between woolen, semi worsted and worsted spinning, हम इस डिफरेंस पे चलने के पहले हम पहले ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं हैं कि तीनों सिस्टम जो, जो हमने दोनों सिस्टम पढ़े बेसिकली जो हमारे सिलेबस में है, Woolen, Woolen और बस्टेड, सेमी बस्टेड नहीं है फिर भी हम उसे देख तो सकते ही हैं। हमने पढ़े थे हमने क्या पढ़े थे, हमने इसका प्रोसेस रूट पढ़ा था। अब हम चलते थे, हमने अभी बस्टेड का हमने कंप्लीट प्रोसेस रूट क्या है, पहले तो होगी स्काउट वूल, फिर ओपनिंग और ब्लेंडिंग या होगी, ठीक है ना। ओपनिंग ओपनर लगे हुए थे, हमने पढ़े हुए हैं, कार्डिंग के पीछे लगे हुए थे, कार्डिंग हमने पढ़ ली, कार्ड स्लाइवर पढ़ लिया, बैक बॉसिंग पढ़ ली, फिर तीन पाथ की गिलिंग भी पढ़ ली, गिलिंग तीन पाथ में दी जाएगी। फिर इसके बाद कॉम्बिंग होगी, फिर हमारे कॉम्ड टॉप बनेंगे, कॉम्बिंग के बाद जो कॉम्ब टॉप बनेंगे उनकी टॉप डाइंग होगी, हमने डाइंग पढ़ ली, टॉप डाइंग अभी रिसेंटली। फिर इसके बाद दो पासेज की फिर से गिलिंग दी जाएगी, हमने गिलिंग ऑलरेडी पढ़ी हुई है। फिर फिर ड्राइंग है, मतलब ऑटो लेवलर गिलिंग तीन पाथ की दी जाएगी, दो पाथ की नॉर्मल गिलिंग और तीन पाथ की ऑटो लेवलर गिलिंग। ड्राइंग अलग नहीं है कोई, ये ये गिलिंग कम ऑटो लेवलिंग ही है। फिर इसके बाद हमारी रोविंग फ्रेम में जाएगा मटेरियल, ये रोविंग बनेगी, रोविंग के बाद स्पिनिंग में जाएगा, स्पिनिंग के बाद जो यार्न है यार्न जाएगा वाइंडिंग में। स्पिनिंग के बाद हमें स्टीमिंग हमने यहाँ पे नहीं शो किया है, लेकिन स्टीमिंग भी कर सकते हैं अगर हमें ट्विस्ट को सेट करना है। अगर हमारी लिंक ओनर है तो डायरेक्टली हमारा वाइंडिंग पे चला जाएगा। वाइंडिंग और क्लियरिंग के बाद फिर हमारा जाएगा ट्विस्टिंग डिपार्टमेंट में। ट्विस्टिंग डिपार्टमेंट में क्या होगी हमारी primary twist, sorry twisting department में क्या होगा हमारा, पहले वो पैरेलल वाइंडिंग, फिर हमारा होगा टीएफओ। फिर इसके बाद हमारा टीएफओ में जो कोन बन जाएँगे, कोन की डाइंग होगी। अगर हमें यार्न डाइंग करनी है तो, अगर हमें यार्न डाइंग करनी है तो कोन डाइंग हमें करनी पड़ेगी, फिर हमारा फिनिश यार्न जाएगा। ये हमारा प्रोसेस रूट है। अब हम Woolen की बात करते हैं तो स्काउट वूल, ठीक है ना। अगर अगर हमें फाइबर डाइंग करनी है तो हमने पहले फाइबर डाई किया, ठीक है, हमने ये पढ़ा हुआ है अर्लियर, फाइबर डाई करना कॉटन स्पिनिंग में पढ़ा हुआ है। फिर इसके बाद ओपनिंग, ब्लेंडिंग, ऑयलिंग, जैसे हमने worsted में पढ़ा था वैसे ही ओपनिंग ब्लेंडिंग होगी। फिर इसके बाद Woolen कार्ड worsted कार्डिंग भी हमने पढ़ी थी, Woolen कार्डिंग भी हमने पढ़ी थी। फिर Woolen कार्डिंग के बाद हमारी स्लबिंग बन गई। ये स्लबिंग हमारी डायरेक्टली स्पिनिंग में रिंग फ्रेम पे फीड हो जाएगी। फिर सिंगल यार्न बनेगा, सिंगल यार्न बनने के बाद हमारा ट्विस्ट होगा, ट्विस्टिंग डिपार्टमेंट में जाएगा। ट्विस्टिंग सिंगल यार्न बनने के बाद यहाँ पे भी वाइंडिंग यूनिट में जाएगा, यहाँ शो नहीं किया है, वाइंडिंग यूनिट में जाएगा। वाइंडिंग के बाद हमारा ट्विस्टिंग में जाएगा। ट्विस्टिंग के बाद अगर हमें हैंक डाइंग करनी है, यार्न यार्न किस फॉर्म में डाई होगा, इसमें यार्न डाइंग में भी हो सकता है, हैंक डाइंग में भी हो सकता है। तो हैंक डाई करनी है तो हैंक हैंक बनेंगे, उसकी स्काउरिंग और हैंक डाइंग होगी, अदरवाइज यार्न डाइंग होगी, similar to similar to worsted spinning वाले प्रोसेस रूट से। फिर इसके बाद कोनिंग होगी, उसकी कोनिंग के बाद फिनिश यार्न हमारा बन जाएगा। तो ये हमारा प्रोसेस रूट है Woolen का, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, स्पेसिफिकली इसमें कुछ नहीं है। ऐसे सेमी बस्टेड भी हम देख सकते हैं, इसमें भी कोई उन्होंने एक्स्ट्रा रूट नहीं लिया है।
अब हम डिफरेंस पढ़ लेते हैं, जो अपना बेसिकली कौन कौन से डिफरेंसेस हैं वस्टेड और अपने Woolen को लेके चलते हैं। हम अभी सेमी वस्टेड को नहीं टच करेंगे। Wool requirement can handle all the wool types, इसमें Woolen में कोई भी वूल टाइप यूज कर सकते हैं, शॉर्टर वूल को भी यूज़ कर सकते हैं और ब्लेंड को भी हम वाइड रेंज हम यूज कर सकते हैं। ऑल फाइबर डायमीटर भी यूज कर सकते हैं, कोई भी फाइबर डायमीटर यूज कर सकते हैं, कोर्स वूल भी यूज कर सकते हैं और किसी भी टाइप की किसी भी टाइप की वूल को हम प्रोसेस कर सकते हैं। और इसमें क्या है, जो ब्लेंड की कॉस्ट है वो मिनिमम आती है। अब बस्टेड में क्या रहेगा, जो हमारी वूल रहेगी उसका डायमीटर फाइनल रहेगा, लॉन्गर लेंथ की वूल रहेगी और इसमें मिनिमम डायमी मैक्सिमम डायमीटर 30 माइक्रोमीटर है, यूजुअली 24 माइक्रोमीटर से कम डायमीटर यूज किया जाता है। और वेस्ट कभी भी यूज नहीं किए जा सकते हैं, जैसे Woolen सिस्टम में हम वेस्ट को भी यूज कर रीयूज कर सकते हैं। ब्लेंड की कॉस्ट बहुत हाई रहती है। तो ये अपना रॉ मटेरियल की डिफरेंस हो गए। अब complexity of the processing system, woolen system हम देख सकते हैं सबसे शॉर्टेस्ट प्रोसेस रूट है, जिससे ये सबसे चीपेस्ट भी प्रोसेस रूट है, ठीक है ना। और ये अगर हम बस्टेड को देखें तो हमारा ये बहुत कम्प्लेक्स प्रोसेस रूट है, ये सेमी बस्टेड से भी ज़्यादा कम्प्लेक्स है, ठीक है। सेमी बस्टेड मीडियम है। कार्ड कार्ड वेजिटेबल मैटर को रिमूव करती है और परफेक्ट रिमूवल कार्ड में ही हो जाता है, जबकि इसमें कार्ड के साथ साथ कॉम्बर भी वेजिटेबल मटेरियल को रिमूव करता है, कॉम्बिंग प्रोसेस भी की जाती है। कार्डिंग इसमें बहुत क्रिटिकल होती है जो Woolen सिस्टम है, और क्योंकि आगे भी कोई भी चीज़ सिस्टम ऐसा नहीं, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करे। या कार्डिंग के बाद कार्डिंग में उतनी क्रिटिकलिटी नहीं ली जाती है, क्योंकि यहाँ पे आगे भी सिस्टम दिए गए हैं, गिलिंग सिस्टम है और कॉम्बिंग सिस्टम है जिसमें भी इम्प्योरिटीज रिमूव हो सकती हैं। प्रॉपर्टीज़ ऑफ यार्न की बात करें, मिनिमम अलाइनमेंट ऑफ फाइबर्स, इसमें क्या रहता है, कार्डिंग के बाद डायरेक्टली स्लबिंग बन गई, स्लबिंग के बाद रिंग फ्रेम है, तो इसमें जो फाइबर का पैरेललाइजेशन है वो उतना अच्छा नहीं रहता है Woolen में। जब पैरेललाइजेशन नहीं रहेगा तो जो यार्न यार्न की क्वालिटी रहेगी उसमें स्ट्रेंथ उतनी अच्छी नहीं होगी। इसमें पैरेलल यार्न रहेगा और इवन यार्न रहेगा। अब जो हमारा Woolen Woolen सिस्टम है, उसमें क्या रहेगा? Yarn is hairy many fibre and yarn hairy रहता है। इसमें बस्टेड सिस्टम में यार्न हैरी रहता है, लेकिन कम हैरी रहता है उसके कंपैरिजन में। Woolen यार्न की बात करें, यार्न बल्कि और सॉफ्ट और रेजिलेंट रहता है, जबकि worsted spinning में क्या रहता है, लो बल्क और फर्म रहता है, थोड़ा सा हालसा रहता है क्योंकि ट्विस्ट हाई रहता है। इसमें जैसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि Woolen यार्न की स्ट्रेंथ मिनिमम रहती है, जो तीन से पाँच ग्राम पर टैक्स के बीच में लाई करेगी, और जो worsted यार्न की स्ट्रेंथ रहेगी वो सात से नौ ग्राम पर टैक्स के हिसाब से लाई करेगी, तो स्ट्रेंथ बहुत हाई है। और Woolen यार्न को बनाने के लिए अराउंड एक, एक सौ दस फाइबर चाहिए क्रॉस सेक्शन में, जबकि worsted यार्न बनाने के लिए चालीस फाइबर काफ़ी है, ठीक है ना। तो इसीलिए Woolen यार्न थोड़ी सा कोलसर एंड पे जाता है, कोलसर सेगमेंट में जाता है, जबकि worsted यार्न में हम फाइनर बना सकते हैं। एंड प्रोडक्ट यूज में Woolen यार्न अप्रैल, कारपेट और फर्निशिंग में यूज किया जा सकता है। Worsted yarn high quality weaving में, निटिंग यार्न में और क्वालिटी अप्रैल में यूज किया जा सकता है। और यार्न स्ट्रक्चर, Woolen यार्न का यार्न स्ट्रक्चर फिनिश प्रोडक्ट में उतना अच्छा फिनिश प्रोडक्ट नहीं दिखता है। इसमें ओनली worsted यार्न में जो फिनिश प्रोडक्ट है वो क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा अपीयरेंस में दिखता है। तो ये हमारे डिफरेंसेस हैं, इसे हम पढ़ सकते हैं। ये आज हमारा worsted और Woolen spinning complete हो गया। कोई भी क्यूरी है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.